नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंखरना हुए पैठी क्लिनिक के इस प्रोग्राम में आपका स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे कंजिक्टिव आइटिस के विशे में बरसात का मौसम आता है बरसात के मौसम में जैसे धूप साथ में निकलती है तो आप देखेंगे कि हम सब की जीवन में कभी न कभी उस समय पर कंजिक्टिव आइटिस हुआ होगा आखें गुलाबी हुई होगी आखें लाल हुई होगी आखों से कीचड़ाया होगा आखें चिपकी होगी कंजिक्टिवाइटिस को साथियों पिंक आई भी कहते हैं यहां बहुत common condition है बहुत harmful condition नहीं है लेकिन यह भी सत्य है कि अगर किसी चीज का हिलाज न करा जाए तो वह ही इक्रावनिक हो कि आपको नुकसान पहुचाती है आज हम आपको बताएंगे गीकाई को ठीक करने की दसकारगर ह्मिवेठिक नुकसान सबसे पहले साथियों जान लेते हैं यहां जो एक कंजिक्टिवाइटिवाइटिस होती है कॉर्णिया के हां ऊपर पर टांस्परेंट मेंबरेन होती है आईबॉल छोड़के जो आपका वाइट पोर्शाने स्कलेटा इसके उपर एक ट्रांस्परेंट लियर होती है कॉर्णिया की तो यहाँ जो लियर होती है इसमें जो है बहुत महीं महीं ब्लड वेसल्स होती है इस समय हम बात करें तब भी वह मौझूद है आप हमें देख रहें तब भी वह मौझूद है लेकिन कभी कभी होता क्या है यहाँ किनी कार्णों से स्वेल कर जाती है इसमें सूजा ना जाती है तो आखे बिलकुल लाल दिखने लगती है वही स्थिती को conjunctivitis या पिंक आई कहते है होमियोपैथी में पिंक आई को ठीक करने की बहुत कारगर तबाए है कि हम लोग अब जान लेते हैं इसके सिंटम्स क्या होते हैं आखोओंे किचणाना, आखोओं का चिपकना, आखोओं का लाल होना, आखोओं में रेट ऐसी गड़न होना, आखों में भारीपन होना, सूजन होना यही सब शिंटम हैं के पिंक आई कहे इसके कॉज्स की बात कर लेते हैं साथी हो जब भी कोई bacteria या virus की allergy होती है bacteria या virus का infection या allergy का कोई allergen हमला करता है तो हमारे body के जो mass cell होते हैं वो प्रतिरोज़क छमता के जो cell होते हैं वो उस पे counter attack करते हैं उसको रोकने के लिए और वह histamines produce करते हैं यह histamines तमाम तरह के allergens को produce करती है जो इससे लड़ सके हैं और वही सब जो mucus के रूप में एक protective gear होता है हमारे eye का वहाँ पूरा secret होता है कभी-कभी eye duct को block होने पर भी जो है वहाँ बच्चों में conjunctiveitis partial eye duct की blockage होती है तब भी conjunctiveitis हो जाती है लेकिन main symptom यही प्रतिरोज़क छमता है जो bacteria virus से होती है लेकिन समस्या है साथियों उसका समधान भी है हम आपको बताते हैं दस ऐसी कारगर दवाएं जो आपके conjunctiveitis को ठीक करने में मदद करेंगी लेकिन उससे पहले साथियों यहाँ बता दें क्या दवाएं आपकी जानकारी के लिए जैसा हमने का आई एक बहुत important organ है तो कीफिट डॉक्टर से ही पूछ कि आप दवा लीजेगा मैं आपको जानकारी जरूर दे रहा हूं कि हमियोपैती में यह यह विकल्ब मौजूद है चलते हैं साथियों सफर पे जिस पे आपको बताते हैं अगर आपकी आखे लाल हैं उनमें चलन हो रही बिलकुल सुर्ख है जो कंजेक्टिवाइटीस में होता है तो आप बेलेडोना 200 पावर में दो दो बून दिन में चार बार मरीज को दे सकते हैं यहां उनकी आखों की लाली और कंजेक्टिवाइटीस दोनों को ठीक करने में मदद करेंगी एक साथिओं स्थिति किसी के सामने आ सकती कि आपके कंजेक्टिवाइटीस और आगे धुआँ आगे धुआं धुआं सत्धिख रही है अगर यहां सिम्टम आप में है कि smokey eyes आपकी हो रही हो eyes में smoke आ रहा हो तो इसको ठीक करने की हुमियोपेथि हैं बहुत अच्छी दवा है alumina silicate alumina silicate आप 30 पावद में 2-2 बून दिद में 3 बार ले सकते हैं अगर आपके smokey eyes हैं और आपको धुआ ऐसा आपको में महसूस हो रहा है तो यहाँ दवा आपकी मदद करके आपको ठीक करेगी दूसरी दवा जो सातियों इस संखला की आती है अगर आपके conjunctivitis है और सात में आपके आपके आपसे कीचड बहुत आ रहा है और आप में जलन हो रही है तो उसको ठीक करने की हुमियोपेथि में बहुत कारगर दबा है यूफ्रेसिया आप यूफ्रेसिया 200 पावर में दो तो उन दिन में तीन बार ले सकते हैं अगर आपके आपके आपस में चलन हो रही है और आपसे कीचड भी आ रहा है तो यूफ्रेसिया आपकी drug of the choice है एक स्थिती सातियों आती आपके बहुत आख्मों से पानी आ रहा हो बिल्कुल आखें लालों पानी बहता जा रहा हो रात में आपको बड़ी बेचैनी पैदा हो रही हो और पानी भी आपका रात में आना आख से बढ़ रहा हो जो चलन कर रहा हो अगर यहां सिम्टम्स आप में हैं तो इसको ठीक करने की हुमियोपेटी में बहुत कारगर दवा है रस्टॉक्स आप रस्टॉक्स इडिंडॉन 30 पावर में दो दो गून दिन में तीन बाल दे सकते हैं यहाँ आपकी आखों से जो पानी आ रहा है जिसमें बहुत चलाने है उसको भी कंट्रोल करेगी और आपके कंजिक्टिव आईटिस को भी ठीक करेगी एक इस्थिति आती है कि आपकी आँख से कीचड आ रहा है वहाँ कीचड बहुत बद्बूद आ रहे हैं अगर उस offensive है, उसमें जो है दुर्गंद है, तो अगर वहाँ बहुत दुर्गंद है उसमें और आखें उससे चिपक रही हैं, तो उस स्थिति को ठीक करने की बहुत कारगर दवा है, पलसेटिला, पलसेटिला नाइगरा 30 पावर में 2-2 बून दिन में 3 बार आप ले सकते हैं, यहाँ दवा आपके आखों को ठीक करेगी, आपकी कीचर को खतम करेगी, उसमें होने वाले infection को खतम करेगी, और आपको ठीक करने में मदद करेगी, एक स्थिति सातियों आती है कि आपके conjunctivitis हो गया और हरे रंग का डिश्चार्ज आपकी आखों से आ रहा है, अगर ग्रीनिश टिंच लिए हुए आपके आखों से म्यूकस का डिश्चार्ज आ रहा है, तो उसको और conjunctivitis को ठीक करने की बहुत अच्छी दवा है काली आयोडेटर, आप काली आयोड 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बाल ले ले, यहाँ दवा आपको बहुत रि इस्थिती में कि जब आपकी आखों से पानी आ रहा हो, उसमें जलन ना हो, लेकिन आखों से बहुत पानी आ रहा हो, और आपको नजला हो गया हो, जिसमें की नाख से जो पानी आ रहा हो, उसमें जलन हो, अगर यहाँ इस्थिती आप में है कि आपको कोल्ड बहुत जादा हो गया हो कंजिक्टिवाइटिस के साथ साथ और आपके नाक से जलन वाला पानी आ रहा हो तो उसे सिति को ठीक करने की हुमियोपैति यह बहुत कारगर दवा है एलियम सीपा आप एलियम सीपा थाटी पावर में दो दो बून दिन में दीन बाल ले सकते हैं यहां दवा आपक कौर आप मर कौर थाटी पावर में दो दो बून दिन में तीन बार कंजिक्टिवाइटिस की स्थिति में ले लें आपको धूखा नहीं मिलेगा आपको लाब इस दवा से तुरंट महसूस होगा एक जो साथियों बहुत कौमान इस्थिति आती है कंजिक्टिवाइटिस में कि वहाँ आपके पीले रंग का मवाद ऐसा कीचर निकल रहा है म्यूकस निकल रहा है और आपकी आखें चिपक गई है तो अगर यह स्थिति आप में हैं कि आपको यलो कलर का डिश्चार्जेज हो रहा हो आख से और आख चिपक रही हो तो आपकी drug of the choice उसे इस्थिति में बनती calcarea sulphuricum आप calcarea sulphur 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले सकते हैं या आपका जो यलो कलर के डिश्चार्जेज आपकी आई से आ रहे हैं इसको खतम करेंगे और आपको ठीक करेंगे एक स्थिति सातियों आती है conjunctiveitis की case में कि आपकी आँख से बहुत कीचर निकल लाओ और आखें बिल्कुल चिपक गई हो बहुत सारा कीचर इखटा हो गया और खासतोर से सुभा के वक्त हो गया सुभा उठियों तो आपको कीचर से आखें बिल्कुल ब्लॉक लगी हो अगर वाय स्थिति conjunctiveitis की है तो उसे स्थिति को ठीक करने की बहुत अच्छी दवा है उम्योपती में बोरेक्स आप बोरेक्स दो सौपावर में दो दो बून दिन में तीन बात दे सकते हैं यहां दवा आपके conjunctiveitis को ठीक करने में और आपका जो बहुत सारा म्यूकस निकल के आखों को सुभा सुभा चिपका रहा है उसको ठीक करने में सायक होगी एक स्थिती साती हों conjunctiveitis में आती है कि आपके इतना कीचर चिपक किया हो आपके आँख में कि आप इसको निकालना पा रहे हो तो अगर यहां स्थिती आप में देखते हैं कि आप इतना कीचर चिपक किया हो आँख में कि आप निकालना पा रहे हो तो उस स्थिती को ठीक करन करने में मदद करेगी एक स्थिती साथियों आती है कंजेक्टिव आइटिस की स्थिती में कि आपकी आखों में बहुत ज्यादा कीचड़ आ रहा हो आखें चिपक रही हो उसमें कीचड़ में बद्बू हो और आपको रोश्णी से दिक्कत हो रही हो तो अगर यहां फोटो फ करें एंटक यहाँ गूपल्यों के ट्खकों धकर क्रेगी आपके फोटो फोटो फोब्याल कीच Filip wheat को करेगी एके सिथी शातिए और दोन की रखें टिउ में बहुत करही हो तो बहुत कारगर दीइतरें और द सील siya inuti पिस मेल 30 पावर में दो दो पून दिन में तीन बार ले लें उस कंडिशन में जब आपको प्यास बहुत कम लगती हो या ना लगती हो और आपको लगातार रहता हो आपके कुछ धूल चली गई है हर समय लगता हो आप में धूल है और आपको बहुत परिशानी होती हो तो अगर वो सेंसेशन आप में लगातार पार बार आ रहा है तो उसको ठीक करने की और उस सिम्टम से मैश करते हुए आपको कंजेक्टिव आइटिस को ठीक करने की बहुत अच्छी दवा होमयोपथी में रूटा ग्रेवियोलस रूटा दो सव पावर में आप दो दो बून दिन में तीन बार ले ले यहां दवा आपके आप में जो डश्ट का सेंसेशन बार बार आ रहा है उस समय से आपको खात्म क करके आप कांजेक्टिव आइटिस को भी ठीक करेगी यहां साथियों कुछ दवाएं थी आपके कंजेक्टिव आइटिस यानि पिंक आई को ठीक करने की दवाएं साथियों बहुत कारगर हैं लेकिन आख भूट ही बड़ी नियामत है उपर वाले की तो आख के संबंद में कोई दिकत हो, चाहे वो connectivitis है, चाहे कोई और, आप यहाँ वीडियो देखके अपने मन से दबाना लीजिएगा, जो आपका registered medical practitioner कहें, आप उस तरहां से वो दबा लीजिएगा, मन में कोई query हो, तो आप हमें अपनी query WhatsApp कर सकते हैं, या YouTube notification panel पे लिख सकते हैं, आपको कोशिश क करेंगे संतुष जनक जबाब दे पाएं, आप से निविदन करेंगे सात्यों वीडियो आपको अच्छा लगा हो, तो लाइक करिएगा, शेर करिएगा, अपने चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, और बैल आइकन को क्लिक करके, सबसे पहले सबसे निया वीडियो योही प् बहुत बहुत धन्यवाद। आज्यवाद। लग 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 कर दो ऑना है